अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम ताबिश और आप देख रहे हैं मेरी ये video on Desi Crypto Guru। और जिनको नहीं पता उनके लिए बड़ा क्विकली, मैं पिछले कोई बारह तेरह साल से Sweden में रह रहा हूँ और ये चैनल मैंने आप लोगों के लिए डेवलप किया है तो ताकि आप लोग भी क्रिप्टो के गुरु बन जाएं। और आज मैं आपको दो तीन बातें ऐसी बताऊंगा जो आपको हेल्प करेंगी आपकी ट्रेड करने में और आप अपनी मिस्टेक्स ना कर सकें। प्लीज़ प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक देखें। और उस इस वीडियो पे आगे जाने से पहले मैं आपको <clears throat> मैं आपको एंड पे अपना portfolio भी बताऊंगा कि मेरे portfolio में मैंने क्या क्या अभी तक होल्ड किया हुआ है, तो it can be useful for your research. आगे जाने से पहले मैं बड़ा क्विकली बताना चाहता हूँ, मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं हूँ। आपने जो भी इन्वेस्टमेंट करनी है अपनी मर्ज़ी से करनी है। ये चैनल मैंने एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाया है। इससे आप सीखें, खुद से सीखें, खुद से पढ़ें, खुद से समझें और फिर इन्वेस्ट करें अपना हार्ड, अपनी मेहनत की कमाई की हुई, और उससे और भी बहुत ज़्यादा पैसे कमाएं। ये क्रिप्टो की मार्केट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है। अगर ये अस्सी नब्बे परसेंट ऊपर जाती है तो अस्सी नब्बे परसेंट गिरती भी है एक ही दिन में। तो आपको थोड़ा सा इसकी इसकी नेचर को समझना पड़ेगा अगर आपने इसके अंदर लॉन्ग टर्म रहना है। तीसरी बात, ये क्रिप्टो की जो इन्वेस्टमेंट है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है। अगर आप शॉर्ट टर्म गेन देख रहे हैं तो उसका कोई इतना बड़ा फ़ायदा हो भी सकता है, लेकिन you have to be very expert in that. मैं इस चैनल के ऊपर उस तरह से नहीं लेके चल रहा अभी तक कि मैं शॉर्ट टर्म में आप लोगों को बताऊं। और अगर आप फेसबुक यूज़ कर सकते हैं, इंस्टाग्राम, टिकटॉक, मोबाइल यूज़ कर सकते हैं, तो ये भी आप कर सकते हैं। कोई बहुत बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है। मेरा मकसद ये है आसान लफ्ज़ों में, आसान लफ्ज़ों में आप लोगों को सिखाऊँ। अच्छा, मैं आज आप लोगों को एक ना बड़ी ही टिपिकल सी बात बताना चाहता हूँ कि एक ना बड़ा ही टिपिकल सा फैक्टर है जो trading के अंदर नए ट्रेडर्स को या हर किस्म के ट्रेडर को, इवन वॉरेन बफेट जो है उसको भी, जो बड़े बड़े ट्रेडर्स हैं उनको भी एक एक फीलिंग होती है, उसका नाम होता है FOMO, ठीक है, fear of missing out, ठीक है, FOMO. मैं इस फीलिंग से कुछ अर्सा पहले बड़ा स्ट्रगल कर रहा था क्योंकि मैं बड़ा एक्साइटेड हुआ हुआ था कि सारी की सारी क्रिप्टो की मार्केट जो सी है वो ऊपर जा रही है, और एक मिनट, सारी की सारी जो सी क्रिप्टो की मार्केट है वो ऊपर जा रही है और ए, बड़ा तेज़ी से सारा कुछ डेवलप हो रहा था। लेकिन उसके अंदर मुझे लग रहा था अच्छा यार ये भी बाय कर लो, अच्छा यार bitcoin भी ऊपर जाता जा रहा है, अच्छा ethereum भी ऊपर जा रहा है, मैं कि ethereum की को मिस ना कर दूं, मैं कि इसको मिस ना कर दूं। उसमें आप जो FOMO की trading होती है उसके अंदर आप बहुत ज़्यादा मिस्टेक्स करते हैं। उसमें आप बेसिकली ये सोच के ट्रेड करते हैं कि मैंने अगर ये ट्रेड मिस कर दी, मैंने अगर ये चांस मिस कर दिया तो मेरे हाथ से ये अपॉर्चुनिटी निकल जाएगी, मैं दोबारा कभी ये अपॉर्चुनिटी मेरे पास नहीं आएगी। ऐसा बिल्कुल नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपने कभी भी कोई भी ट्रेड FOMO feeling के साथ नहीं करनी, fear of missing out.
आपने अब जब ट्रेड के अंदर घुसना है तो आपको पता होना चाहिए कि यार मैं अगर इस ट्रेड में घुस रहा हूँ तो मेरी ये स्ट्रेटजी है, मेरा ये मोटिव है इसमें एंटर होने का, मेरा ये स्टॉप लॉस होगा, मेरा ये स्टॉप गेन होगा, मैं ये करना चाहता हूँ इस वाली ट्रेड के साथ। आप जब FOMO trading करते हैं, और बहुत सारे एक्सपीरियंस ट्रेडर करते हैं, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। bitcoin है जी वो तीस हज़ार क्राउन का हो गया, वो पैंतीस हज़ार क्राउन का हो गया, वो चालीस हज़ार का, मैं बहुत लेट हो गया हूँ, अब मैं ख़रीद लूँ, मैं क्या अभी ए, मुझे इसमें टाइम लगेगा। मैंने एक वीडियो कल पोस्ट की थी, नया कॉइन मिल गया, ठीक है, मैंने कल इसके अंदर एंट्री की है 7.4 के ऊपर, ठीक है। <clears throat> 7.4 के ऊपर जब मैंने एंट्री की तो इस वक्त इसकी प्राइस है 8.8, ठीक है। अभी मैं सुबह कुछ मैसेज, जब मैं आगे कंप्यूटर पर बैठा तो मैंने वैसे ही लिखा कि जी कौन कौन जो सा है जिसने ख़रीदा है ये मेरे साथ, या किसी ने ख़रीदा है कि नहीं। तो मुझे कुछ मैसेजेस आए कि हमने जब आपकी वीडियो देखी तो इसकी प्राइस ऑलरेडी बहुत ऊपर जा चुकी थी, I have missed it. और उसके बाद मुझे बता, मैंने कहा कि मैंने जब ये मैसेज लिखा कि कल से अभी तक लेके ये जो 19% ग्रो हुआ है, 19% ग्रो हुआ है ये कॉइन। अब मुझे बताएं कौन सी इन्वेस्टमेंट है एक दिन के अंदर जो आपको 19% देती है, अगर आपने डे ट्रेडिंग भी करनी है। कल किसी ने लाख रुपया इसमें डाला होता तो आज एक लाख उन्नीस हज़ार हो जाना था, लेकिन ये मोटिव नहीं है इस चैनल का। अब जो आपको फीलिंग आ रही है ना कि जी मैं बहुत लेट हो गया हूँ, आपको ये फीलिंग पता क्यों आ रही है? Because you have not done your homework, you have not done your research. और यही चीज़ मैं सिखाना के लिए मैंने ये चैनल बनाया है। मैंने ये चैनल आप लोगों को टिप्स देने के लिए नहीं बनाया कि यार ये मैं ख़रीदने लगा हूँ, ख़रीद लो मेरे साथ, ठीक है, ये मैं बेचने लगा हूँ, बेच दो। ये तो आप करते रहोगे, बड़ा पैसा भी कमाओगे। उस दिन क्या होगा जिस दिन मैं दुकान बंद करके चला जाऊँगा, आप लोग क्या करोगे? इसलिए आपको खुद से थोड़ी सी बेसिक चीज़ें, यार मैंने मैं लिटरली आपको बता रहा हूँ, ढाई महीने पहले मुझे इन चीज़ों का पता भी नहीं था। मैंने अपने आप को बंद किया जी कुछ तीन चार हफ्ते के लिए एक कमरे में। मैंने अपनी वाइफ को कहा, मैंने कहा यार मुझे जो सा ना सिर्फ तेरी सपोर्ट चाहिए कुछ हफ्ते के लिए, I want to learn all this. ये सपोर्ट लाइन क्या होती है, रेजिस्टेंस क्या होती है, ट्रेंड लाइन क्या होती है, आरएसआई क्या होती है, एम कैट क्या होता है। मैंने ये सारी चीज़ें, मैं आप कहेंगे तो मैं लेक्चर दे दूंगा अपनी समझ के मुताबिक, माइट भी मैंने गलत समझा हो, लेकिन मैं आपको आसान तरीके से मैं ये टेक्निकल के भी लेक्चर दे दूंगा अगर आप कहेंगे तो। तो भाई मेरी बात सुने, अगर आप ये मुझे पूछ रहे हैं कि ताबिश ये बहुत लेट हो गया, तो मेरी समझ ये कहती है अच्छा यार ये ये स्टार्ट हुआ है कुछ अर्सा पहले, इसकी प्राइस अभी भी पिछले 24 दिनों में 14 दिनों में देखूं तो जहां तक इसकी ऑल टाइम हाई रही थी वहां से ये 31% अभी भी नीचे है। तो it's a very good time to enter in this. ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, आपने करना नहीं है ऐसा। अगर आपका दिल नहीं मानेगा, FOMO feeling के साथ आपने नहीं करनी।
Fear of missing out feeling के साथ नहीं करनी, वो हो तो ताबिश ने खरीद लिया यार, ये अब चलो 8.8 का हो गया, मैं अभी भी खरीद लूँ, ठीक है, ऐसा नहीं करना। आपके पास मैंने देखे, मैंने जब ये वीडियो बनाई, इस वीडियो को जाके देखे, मैंने उसके इस, इस वीडियो में एक्सप्लेन किया मैंने क्यों इन्वेस्ट किया है इस वाले चैनल, इस वाले कॉइन के अंदर, बेसिक रीज़न क्या है। मैंने अपने फंडामेंटल्स के ऊपर रिसर्च की। देखिए दो तरह की रिसर्च है, एक है फंडामेंटल रिसर्च, उसमें आप बिजनेस केस पढ़ते हैं, उसमें आप पढ़ते हैं प्रोडक्ट क्या है, उसके पीछे टीम क्या है, उसके पीछे काम क्या हो रहा है, ये प्रॉब्लम क्या सॉल्व करेगी, इसका बिजनेस मॉडल कितना बड़ा है। मुझे फंडामेंटल्स का इसलिए शौक है क्योंकि मैं बिजनेस का स्टूडेंट हूँ, मैं बिजनेस एनालिसिस, बिजनेस प्लानर हूँ पिछले दस साल से। चालीस कंट्रीज़ में मैं बिजनेस कंडक्ट करता हूँ अपनी कंपनी के लिए। तो मुझे मुझे बिजनेस के बारे में पढ़ने का एक शौक है। जब मैंने इस प्रोजेक्ट को पढ़ा, मैंने किसी प्रोजेक्ट में बगैर पढ़े हुए इन्वेस्ट नहीं किया। मैंने जब इस प्रोजेक्ट को पढ़ा तो मुझे लगा कि हाँ यार इसमें एक दमखम है, ये एक ऐसी प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहा है जो कि अभी तक सॉल्व, जाके वो वीडियो देखें। फिर मैंने इन्वेस्ट किया। मुझे ये मकसद नहीं, जब मैंने इन्वेस्ट किया, मैंने उस वक्त में मैंने ये नहीं देखा कि प्राइस बहुत ज़्यादा ऊपर गई हुई है या बहुत ज़्यादा नीचे आई हुई है। उस वक्त लकीली उसकी प्राइस फोर्टी परसेंट डाउन हुई हुई थी। मैंने कहा यार ये तो अच्छा टाइम है एंट्री का। लेकिन आप ये देखें किसी भी शेयर की जब अप ट्रेंड चल रहा होता है तब भी अच्छा टाइम होता है इन्वेस्ट करने का। मैं आपको छोटी सी अब एक मिसाल देने लगा हूँ। मैंने आपको कहा था मैं टेक्निकलिटीज़ में इधर नहीं पढ़ूंगा इस वाले चैनल के ऊपर, वो इसलिए क्योंकि वो फिर बड़ी बोरिंग भी हो जाती हैं वीडियोस, कुछ लोगों को नहीं पता होता कि बात क्या कर रहा है। उसको बताने के लिए पहले आप सीखते हैं कि यार ये बेसिकली, जैसे मेरी एक छोटी स्ट्रैटेजी आपको मैं बताता हूँ मैं क्या फॉलो करता हूँ। मैं जब स्विंग ट्रेडिंग करता हूँ, ठीक है, स्विंग ट्रेडिंग में होता ही है कि ये वेव चल रही है up down up down up down, ठीक है। अब कल अगर मैं ये लिट की प्राइस देखता कि यार ये अप थी, यहाँ पर थी, तो मैं वेट करता इसके यहाँ पे आने का, ठीक है। मैंने देखा कि जो लिट की प्राइस है वो ऑलरेडी ग्राफ पे इधर आई हुई है। लिट का अभी जो ग्राफ है ना, बड़ा ही छोटा सा ग्राफ है, ये देखें ये लिट का ग्राफ चल रहा है, ठीक है। जब मैंने कल देखा, मैंने कहा यार यहाँ से स्टार्ट होता है, ये ऑल टाइम हाई यहाँ पर गया चौदह तक, ठीक है। अब ये डाउन ट्रेंड चल रहा था, down trend down trend down trend. मैंने कहाँ पर उठाया, मैंने छः पे नहीं उठाया। मैंने छः पे क्यों नहीं उठाया, मुझे पहली बात तो छः का पता भी नहीं था, और छः पे शायद मैं ना भी उठाता, वो इसलिए क्योंकि ये अपने डाउन ट्रेंड में था, मुझे कंफर्मेशन चाहिए थी कि ऊपर जाना शुरू होगा। जब शेयर का ट्रेंड ऊपर जाना शुरू होता है तब आप एंटर होते हैं, ताकि आप, ये मैं आपको बता रहा हूँ शेयर की बात, ठीक है। ये क्रिप्टो के अंदर मैंने लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की है, ये यहाँ से उठ के यहाँ पर भी आ जाएगा तब भी मैं इसे होल्ड करके रखूँगा, बिकॉज मुझे पता है कि इसका जो बिजनेस आइडिया है वो बहुत तगड़ा। तो यार FOMO Feeling के अंदर आपने ट्रेडिंग नहीं करनी। इसी तरह मैं कुछ एक दो और एक दो और साइकोलॉजिकल चीज़ें हैं उनके ऊपर अलादा से ना छोटी छोटी वीडियोस बनाकर पोस्ट करूंगा। ये जब ये जो चीज़ें जब आप अपने दिमाग में रखेंगे ना किसी भी ट्रेडिंग को करते हुए, तो आपको समझ आएगी कि यार अच्छा मैं इस ट्रेड में FOMO FOMO Feeling के साथ तो नहीं एंटर हो रहा, या मैं इससे या मैं इससे trading के अंदर जो सा है <clears throat> किसी ऐसी पैनिक के अंदर तो नहीं एंटर हो रहा कि यार अच्छा ये तो ओ, ओ, ये तो भी और ऊपर जाएगा, मेरे मैंने यार मैं बीस हज़ार पे ख़रीद लेता, यार मैं अब अब ये पच्चीस हज़ार का हो गया, अब क्या करूँ, ठीक है। दूसरी बात ये है कि मैंने बार बार ये कही है बात कि अगर आपको ये जानना है कि जी किसी शेयर की प्राइस कब ऊपर जाएगी, ठीक है, तो उसको उसके बारे में पढ़ें थोड़ा सा, ठीक है। अब ये देखें, मैंने मैं अभी सुबह मैसेज देख रहा था किसी का, अब ये एडा है जो सा कहाँ पे टच करके आया वन पॉइंट फोर पे, ठीक है जी। आप अगर इसको ओवरऑल देखें तो ये अप ट्रेंड में है, through out through out up trend में चल रहा है। तो अब ये कहाँ पर जाएगा ऊपर, कब जाएगा, इसे ये I mean कोई बंदा नहीं बता सकता आपको, लेकिन आपने बेसिकली Technical Analysis देखना होता है। अगेन मैं मेरा मकसद नहीं है, अगर आप लोगों ने Technical Analysis की वो बेसिक चीज़ें सीखनी है जो मैं समझता हूँ, मैं करके अपने डिसीजन लेता हूँ, और मैं परफेक्ट नहीं हूँ भाई, मेरे से बहुत बड़े बड़े गुरु बैठे हुए हैं, बहुत बड़े बड़े मास्टर बैठे हुए हैं Technical Analysis के यूट्यूब के ऊपर, प्लीज़ जाके उनकी वीडियोस देखें। एक हफ्ते के लिए अपने ऊपर इन्वेस्ट करें, आपको सारी चीज़ें समझ आ जाएंगी। एक हफ्ता, सिर्फ एक हफ्ता ले यार, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, खुश रहें। मेरा मोटिव ये है कि आपको आपको बेसिकली टिप्स नहीं देनी कि यार ये कर लो, ये कर लो, ये कर लो। आप खुद गुरु बने, आप गुरु बनेंगे, आप चार लोगों को और गुरु बनाएंगे, आप ऊपर जाएंगे, उन चार लोगों को और ऊपर लेके जाएंगे, इस तरह पूरी नेशन ऊपर जाती है। ले यार, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, खुश रहें, मेरे लिए दुआ कर दें, और ये है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इसको लाइक करें, इसकी वीडियोस को शेयर करें, प्लीज़ मुझे इसे ग्रो करने में मेरी हेल्प करें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।